नमस्कार नमस्कार। आज हम आपको भारत की जो पहला महिला शिक्षा के लिए आज़ादी में लड़े थे savitri Bai Phule के कुछ आपको आपको कहानी शेयर करना चाहेंगे और साथों साथ हमारे भारत देश के अभी जो हिजाब controversy राजनीति चल रहा है उसके साथ थोड़ा कंपेयर करेंगे, क्योंकि हमारे भारत में आज महिलाओं की हर क्षेत्र में एक अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं। महिला चाहे किसी भी क्षेत्र में ले लो, चाहे वो टेक्नो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ले लो, चाहे वो मेडिकल लाइन में ले लो, चाहे वो आपको हर क्षेत्र में महिला को एक अपने उपस्थितियाँ दर्ज करते हुए देखा होगा। तो महिला आज के डेट में पुरुष से आगे निकलते हैं। आपने एक कहावत सुना होगा कि एक औरत या एक स्त्री जब पढ़ा पढ़ते हैं या वो पढ़ के शिक्षा लेते हैं तो उस घर का सारे सदस्य क्योंकि शिक्षा लेते हैं। तो और भी ये भी माना जाता है जब बच्चा पैदा होता है सबसे पहला जो उसका जो गुरु होता है वो माँ होता है और माँ ही आपको हर शिक्षा आपको दिला देते हैं, वो सबसे पहले पढ़ाते हैं। लेकिन आपको ये पता होगा इसी शिक्षा को पाने के लिए 171 साल पहले यानी 1800 दशक में भारत में ऐसा एक समाज व्यवस्था थी जहाँ पे बिल्कुल औरत को पढ़ाई लिखाई करना, किताब पढ़ना ये पाप माना जाता था। उस टाइम में सिर्फ आदमी ही पढ़ लिख सकता था, एक औरत नहीं, एक मर्द ही पढ़ाई स्कूल जा सकता था, पढ़ सकता था, लिख सकता था। और savitri Bai Phule भारत का पहला ऐसा टीचर है, महिला टीचर है जो महिला शिक्षा की आज़ादी के लिए पहले उसने समाज से लड़े और उसके बाद उसने भारत में सबसे पहले बालिका विद्यालय स्थापन किए थे। आज हम आपको savitri Bai Phule की एक इंस्पिरेशन लेके आपको छोटा सा मतलब कहानी स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। और savitri Bai Phule सबसे पहले महाराष्ट्र में कितने में पैदा हुआ था? सावित्री बाई 1831 में इकतीस में उसने जन्म लिया था। Savitri Bai Phule 171 साल पहले हमारे भारत का सबसे बालिका विद्यालय महिला स्थापक थे और savitri Bai Phule ही भारत का सबसे पहला महिला टीचर है। तो हम उसकी जो अभी उसकी जो महिला शिक्षा की आज़ादी दिलाने के लिए जो महिला के लिए स्कूल खोला था, उसकी जो एक हम आपको छोटा सा स्टोरी शेयर करना चाहेंगे। Savitri Bai Phule महाराष्ट्र में एक छोटे से गांव में 1831 3 जनवरी को उसने जन्म लिया था। उसके बाद उस टाइम में भारत में जो जो समाज व्यवस्था थे वो बिल्कुल निम्नमान की थे, क्योंकि उस टाइम में आदमी पुरुष प्रधान समाज थे, वहाँ पे कोई भी स्त्री या महिला किताब नहीं पढ़ सकता है, ना कोई स्कूल जा सके। तो उस टाइम की जो महिला है छोटी उम्र में ही बाल्य विवाह कर दिया जाता था। Savitri Bai Phule का भी यही तभी एक 1840 में 1840 में ही यानी 9 साल की उम्र में ही उसकी शादी 9 साल की उम्र में उसकी शादी हो गए थे, क्योंकि उस टाइम के जो समाज व्यवस्था थे बाल विवाह थे और छुआछूत पड़ता थे। और दूसरा ये भी था उस ज़माने में किसी भी औरत को किताब पढ़ना, स्कूल जाना पाप माना जाता था। तो उसी के माहौल में भा पहले महिला भारत की ऐसा एक महिला है जो Savitri Bai Phule, तो वो अपने महिला शिक्षा के अधिकार में समाज में जा जा के और घर घर में जा जा के उसने महिला शिक्षा के लिए जागरूक किया और उसको उसने समझाया कि उसने उसका एक मंत्र थे, उसका मंत्र ये था, इंसान का सच्चा गहना की शिक्षा है। यानी हम जब औरतें या स्त्री या जब महिला हम समाज में पढ़ेंगे लिखेंगे तो ही हम अपने आप का अधिकार मान सकते हैं। तो Savitri Bai Phule ऐसे ही अपने घर घर के जा जा के उसी की समाज के आदमी को मोटिवेट करता था, क्योंकि उस ज़माने में औरत पढ़ना लिखना और स्कूल जाना पाप माना जाता है। आपको खुद जानकर हैरानी होगी कि उस ज़माने में जो भी औरत आवाज़ उठाते थे पढ़ाई में उसको मार दिया जाता था, नहीं तो उसको समाज से बाहर निकाल दिया जाता था या उसको अपने समाज में सबसे नीच या सबसे पापी इंसान माना जाता था। तो Savitri Bai Phule जब उसका <clears throat> 1840 में, ठीक है, उसकी शादी हुआ था, उस शादी में ज्योतिबा फुले के साथ उसका शादी हुआ था, क्योंकि ज्योतिबा फुले उस टाइम की, क्योंकि पुरुष प्रधान थे, ज्योतिबा फुले पढ़ाई लिखाई करते थे और उसने सबसे पहले ज्योतिबा फुले को उसने अपने शिक्षा को देने के लिए आरंभ कर दिया। यानी हर इंसान को आज की डेट में ये कहा जाता है, एक इंसान का जो सक्सेसफुल होता है एक औरत के हाथ होता है, लेकिन उस ज़माने में Savitri Bai Phule के साथ ये उल्टा था, क्योंकि Savitri Bai Phule स्कूल नहीं जा सकता था, वो किताब नहीं पढ़ सकता था, क्योंकि उस ज़माने में किसी औरत को पढ़ना लिखना पाप माना जाता था। तो उसने जो उसका पति जब नौ साल में उसकी शादी हुई थी, उसकी पति के साथ उसने शिक्षा ग्रहण की, पति को अपना गुरु माना और उसने पति ने जो जो पढ़ाई करते थे उसी के साथ वो पढ़ाई करने लगा। फिर उसका पति ने उसको इम्प्रेशन दिया कि मैं तो किसी समाज में जाके महिला को मैं शिक्षित नहीं कर सकता हूँ या नहीं पढ़ा सकता हूँ, ये जो भार है मैं आपको दिया हूँ, मैंने जो जो शिक्षा दिया है इस समाज को सुधारने के लिए या किसी लड़की को शिक्षित बनाने के लिए आप घर घर में जाइए और उसका आप पढ़ाई के महत्व समझाइए। फिर उसके बाद जब प्रतिभा <clears throat> Savitri Bai Phule अपने घर घर में जाके हर घर की बुजुर्ग औरत सबको ये समझाने लगा कि shiksha ही आदमी का मेन गहना है। तो हम shiksha के अभी shiksha के अलावा और हमारे कोई मतलब गहना है नहीं। तो उसके बाद उसको कोई कोई आर्मी ने सपोर्ट भी किया और मैक्सिमम 90 परसेंट आर्मी ने उसको वो जो बात कही थी उसको बात कह के उसको गाली गलौज करने लगी, उसको पापिनी बोलने लगी और ऐसे ही ऐसे ही उसको सारे मारपीट करने लगी। उसके बाद वो एक क्रांतिकारी हिसाब से अपने मन को कभी शांत बैठने नहीं दिया। उसने ठान लिया कि मैं एक दिन महिला को शिक्षित करते रहूँगी और एक दिन मैं महिला को अपने पढ़ाई का हक दिलाते रहूँगी। तो एंड में उसने सबसे समाज को, समाज विरोधी जितना एजेंडा थे उसको सबको मतलब न्यूज़ ही उसने 1848 में 1848 में सिर्फ नौ लड़कियों को लेके, सिर्फ नौ लड़कियों को लेके एक पुणे में स्कूल स्थापना की थी। और उस स्कूल स्थापना में सबसे पहले तो हम भारतवर्ष में सबसे पहले बालिका विद्यालय के जो स्थापन की थी वो savitri Bai Phule ही थी। और कब की थी? वो की थी <clears throat> एक जनवरी एक जनवरी एक जनवरी 1848 में। 1848 में यानी हमारे अभी की 170 से 75 साल पहले की बात है। उस ज़माने में एक औरत कहीं पे पढ़ाई लिखाई में आवाज़ उठाए या किसी भी shiksha के लिए बात करे, ये बिल्कुल मतलब उसके लिए बहुत आसान नहीं थे। तो Savitri Bai Phule सबसे पहले नौ लड़कियों को लेके एक पुणे में बालिका विद्यालय स्थापन किए और वो नौ लड़की को उसने shiksha देने के लिए आरंभ कर दिया। उसके बाद और फिर उसमें भी एक छोटा सा कहानी है। जब Savitri Bai Phule अपने घर से स्कूल जहाँ खुले थे उसमें कम से कम दूरी पड़ता था दो से तीन किलोमीटर, तो वहाँ से वो पैदल जाना पड़ता था। तो जब पैदल जाते थे तो रास्ते में उसको जो गांव के लोग होता है, जो गांव के बड़े बड़े समाज में जो कोई बड़े लोग होता था, उसने उस उस औरत को, उस स्त्री को, वो महान महिला को कीचड़ फेंका जाता था, गोबर फेंका जाता था, कचरे डाल दिया जाता था और उसको बहुत गंदी गंदी कमेंट किया जाता था। फिर भी उसने क्या करता था, उसके बैग में हमेशा दो साड़ी रखता था। एक साड़ी वो उसको पता था, घर निकलते ही उसको पता होता है कि मैं जब तक स्कूल में जाऊंगा तब तक ये साड़ी मेरे साड़ी कीचड़ से, गोबर से भर जाएगी। और उसको क्या करता था, उस साड़ी को ले जाके वो जिस कीचड़ से लिपटा हुआ या जिस जो गंदे साड़ी वो अपने बैग में रखते थे और दूसरे साड़ी पहन के अपना अपने जो नौ लड़कियों है उसको अपने पहले शिक्षा देने के लिए आरंभ कर दिया है। तो आप एक बात के लिए सोच के देखो, आज के ज़माने में और उस ज़माने में महिला शिक्षा के लिए जो लड़ाई हुई थी, तो वो उस औरत को क्या बीतता होगा जब उसको सिर्फ पढ़ाई के लिए किसी ने कीचड़ या गोबर फेंका होता। तो हम ऐसे महान Savitri Bai Phule को नमन करते हैं। आज हमारे भारतवर्ष से ही नहीं, विश्व की हर जगह हर जगह महिलाएं हर क्षेत्र में आगे है। हमारे भारत के पहला प्रधान राष्ट्रपति प्रतिभा सिंह पाटिल और हमारे जो साइंटिस्ट थे कल्पना चावला, वो भी एक औरत ही थे। तो हमारा कहना ये है कि भारत में, हमारे ये भारत देश में हमको ये सिखाई या ये सीख सीखना चाहिए कि बाकी यूरोपियन देश या बाकी अमेरिका जैसा देश हमारे ये धरती में या इस ब्रह्मांड में सिर्फ इंसान के लिए सिर्फ एक ही जगह बचा हुआ है, तो वो है हमारे धरती। हम ना यूरेनस ना नेपच्यून या प्लूटो या मंगल ग्रह में रह सकते हैं, ना हम किसी दूसरे जगह में रह सकते हैं। इंसान का एक ही घर है धरती, और इसी धरती में छोटे से एक टुकड़ा किसी का हिस्सा बचते हैं, वो हमारे इंडिया। और इसी इंडिया के छोटा सा एक टुकड़े में रहते हैं हम, किसी राज्य में रहते हैं और इसी टुकड़े में किसी किसी एक हिस्से में हमारे अपने घर में रहते हैं। तो हमारे जो इंसान है, जो हम इंसान है, हम ना हिंदू है, ना मुस्लिम है, ना सिख है, ना ईसाई है, सबसे पहले हम इंसान हैं।
तो हम इंसानियत की तहत हम जैसे हमारे कोई इंसान नाते हमारे कोई औकात नहीं। जिस दिन इस धरती का थोड़ा सा भी ग्रेविटी या ज्यामिति इधर इधर होगा तो हमारे ये धरती विनाश हो जाएगा, इंसान नाम की कोई नामो निशान नहीं रह जाएगा। तो हम क्यों अपने धर्म के नाम पे किसी मस्जिद, मंदिर या किसी धर्म के रास्ते पे राजनीति करें? हम शिक्षा ही, Savitri Bai Phule एक बात कही थी, shiksha इंसान का सच्चा गहना है। यानी हमारे जो अभी आने वाला जो समाज है, shiksha के ज़रिए तो हम पूरे वर्ल्ड को ये दिखा सके कि हमारे india सबसे महान है। आज हम आज हिंदू मुस्लिम मुस्लिम की या सिख ईसाई की राजनीति में या hijab controversy चक्कर में हम लोग अभी हमारे india के लोग फंसा हुआ है। लेकिन ऐसा ही एक यूरोपियन जैसे अमेरिकन देश या चाइना जैसा देश और दूसरे इंसान को इस धरती से मतलब मौजूद रहे या ख़त्म ना हो, हम दूसरे ग्रह में कैसे शिफ्ट करा जाए या मंगल में कोई इंसान रह सके या इंसानियत को बचा सके, उस उसमें लगा पड़ा हुआ है। और हमारे देश भारत जैसा देश छोटे सी ही एक एक सौ डेढ़ सौ करोड़ आदमी लेके फिर हम हिंदू मुस्लिम या सिख ईसाई में पड़ा हुआ है। तो हमारे कहने का मतलब ये है कि हमारे देश का जो अराजकता है, अभी हमारे देश में जो राजनीति है या हमारे देश की जो एक व्यवस्था है, वो सिर्फ एक कानून होना चाहिए। तो हमारे हमारे इंसान होने के खातिर हमारे कोई अस्तित्व नहीं है। हमारे इंसान होने के खातिर हमारे पास सिर्फ दो मिनट का अस्तित्व होता है। आप खुद देख लो, अपने नाक और मुंह और कान आप बंद करके सिर्फ दो मिनट देखो, आपका कोई अस्तित्व नहीं रहोगे। यानी कहने का मतलब ये है कि हम ना हिंदू है, ना मुस्लिम है, ना सिख है, हम सबसे पहले इंसान है। इसीलिए हमें इंसानियत के नाते किसी धर्म को आगे नहीं लेना चाहिए, हमें shiksha लेना चाहिए और shiksha ही महान अपना गहना होता है। तो आज की जितना भी औरत, आज की डेट में औरत हर क्षेत्र में आगे है, तो मर्द से भी थोड़ा आगे ही चला गया ये दो इक्कीसवीं सदी में। क्यों? ये सिर्फ shiksha shiksha से ही मतलब संभव हो पाया कि एक औरत अभी बहुत आगे जा रहे हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे देश का एक सबसे उच्च न्यायालय है, हमारे देश में कुछ संविधान है, हमारे देश में कुछ कानून है। तो हमें ये हर एक नागरिक india में रहने वाला, चाहे हिंदू हो जाए, मुस्लिम हो जाए, सिख हो जाए, ईसाई हो, उसको उस कानून को मानने का अधिकार है। हम हमने तो बहुत सारे न्यूज़ में देखा है कि hijab controversy में, हाँ हमारे पास मौलिक अधिकार है, हम किसी कॉलेज में या स्कूल में हम hijab पहन के जा सकते हैं।
हमारे हमारे हिंदुओं की जो भगवा गमछा लेके हम वहाँ जा सकते हैं, हमारे मौलिक अधिकार है, लेकिन हमारे सबसे पहले एक संविधान है, हमारे एक उच्च न्यायालय है, उसका एक कानून है। आप हिजाब या किसी धर्म की या आप गमछा पहन के, लेकिन आप उच्च शिक्षा लेके आप आईपीएस अधिकारी बन सकते हैं, लेकिन आपको हिजाब या गमछा लेके या आ, आप किसी आईपीएस अधिकारी में कहीं पे ड्यूटी नहीं कर सकते, क्योंकि उसका एक अलग से यूनिफॉर्म कोड होता है। आप आप हिजाब पहन के या हिंदू के गमछा लेके आप कहीं पे आप डॉक्टर बन सकता है, आप नर्स बन सकता है, लेकिन आप ऑपरेशन नहीं कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे एक अलग ड्रेस कोड है, ड्रेस कोड है। आप ये नहीं बता सकते हो कि मैं हिजाब पहन के या मैं भगवा गमछा लेके उसको ऑपरेशन करेंगे। यानी जैसे हाँ, हमारे भारतवर्ष में कोई आर्मी है तो हिंदू या मुसलमान, सिख, ईसाई, वो बोलेगा हमारे धर्म धर्म का हम देश पिंडे, ये कभी होगा नहीं। मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मेरा चैनल तो ऐसे एजुकेशन से रिलेटेड है। मेरा कहने का मतलब, आपको मोटिवेशन देने का मतलब ये है कि हमारे देश को जो महिला शिक्षा के लिए सबसे पहले जो आज़ादी दिलाई थे ज्योतिबाई फुले, वो सिर्फ एक ही नारा दिया था, इंसान का सच्चा गहना shiksha है। यानी हमें shiksha सबसे ऊपर रख के उसके उसके बाद धर्म रख के, और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात ये है कि सबसे पहले हम इंसान हैं। तो ये बात समझते आज के लिए इतना ही। जय हिंद। और मेरा वीडियो में कोई गलती हुआ है या किसी चीज़ के लिए आप लोग को चोट पहुंचा होगा तो प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दीजिए। ऐसे तो मेरा इस वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं था, लेकिन फिर भी मैं एक नया एजुकेशन चैनल खोला। आप मेरे चैनल में लाइक मत कीजिए, सब्सक्राइब मत कीजिए, वो के लिए मैं भारत का एक छोटा सा नागरिक होने के नाते या मेरा मौलिक अधिकार के नाते में ये आपको साथ शेयर करना चाहूँगा। प्लीज़ मेरा कुछ गलती होगा तो आप प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। Thank you.